अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो फाइलम कॉर्डेटा से मैंने लिया है और सुपर क्लास पाइसेस है जिनमें सारी फ़िश आ जाती हैं, और उसमें से मैंने जो क्लास है वो Osteicthyes जो है वो सिलेक्ट की है। ये एफएससी के स्टूडेंट के लिए भी सूटेबल है, बीएससी के लिए और बीएस ऑनर्स के लिए भी सूटेबल है, और जिसको भी मछलियों के बारे में इंफॉर्मेशन की ज़रूरत है उनको ये लेक्चर जो है वो फ़ायदा देगा। तो आइए इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं मीनिंग Osteicthyes. ऑस्टियक लफ्ज़ ऑस्टियो से निकला और ऑस्टियो कहते हैं बोन्स को। तो ऐसी बॉडी जिसके अंदर बोन्स हों उसके लिए हम ऑस्टियक इस्तेमाल करेंगे। इकथीज जो है वो लफ्ज़ हम इस्तेमाल करते हैं फ़िश के लिए, तो यहाँ पर दोनों लफ्ज़ इकट्ठे हो जाएंगे तो ये बन जाएगा ऐसी मछलियाँ जिनकी बॉडी में किसी न किसी हिस्से में बोन मौजूद होगी या बोन का कोई पार्ट मौजूद होगा, तो उसे हम Bony Fishes भी कहते हैं या या Osteicthyes जो है उन्हें कहा जाता है। इस ग्रुप में आगे फिर मुख्तलिफ इसकी सब क्लासेस हैं और उनमें फिर आगे स्पीशीज़ और सारा कुछ है डिटेल के साथ, वो फिर आप अपनी स्टडी के दौरान देख सकते हैं। आज जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो इसके एक्सटर्नल करैक्टरिस्टिक्स हैं जो उसकी बॉडी के बाहर की तरफ होते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ जनरल करैक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं, फिर हम एक्सटर्नल की तरफ आएंगे। तो जनरल करेक्टर की तरफ अगर हम आते हैं तो सबसे पहला जो करेक्टर है वो है कि जो मछलियाँ होती हैं, ये जो Osteicthyes होती हैं, इनकी बॉडी फ्यूजी फॉर्म होती है। और फ्यूजी फॉर्म का मतलब होता है जैसे जहाज़ होता है, जैसे कश्ती होती है, यानी वो बॉडी आगे से भी नोकीली होती है, पीछे से भी नोकीली होती है और दरमियान से वाइडर होती है। तो इस तरीके से ताकि वो पानी को आसानी के साथ जो है वो विदाउट एनी फ्रिक्शन चीर कर गुजर सकें और उन्हें मैक्स मिनिमम रेजिस्टेंस का सामना करना पड़े। तो इसलिए यहाँ पर अगर आप देखें तो पीछे से भी बॉडी नैरो है जो कि उसका पोस्टीरियर सिरा है, एंटीरियर सिरे से भी बॉडी जो है वो नैरो है, दरमियान से ये देखें तो ये वाइडर है, फैली हुई है। तो ऐसी बॉडी को हम फ्यूजी फॉर्म या स्पिंडल शेप बॉडी कहा जाता है। इन मछलियों के जो जिस्म का माउथ होता है वो वेंट, वेंट्रल नहीं होता बल्कि टर्मिनल होता है। ये देखें ना, ये माउथ है तो माउथ बिल्कुल सामने वाली साइड पर है। जो पीछे कुछ मछलियां हम डिस्कस करते हैं कॉन्ड्रिक्थीज, उनका जो माउथ है वो वेंट्रल साइड पर होता है। बोनी स्केल्टन, इनका जो स्केल्टन है उसके अंदर किसी ना किसी तौर पर कार्टिलेज की जगह बोन आ गई है। डर्मल Scales, डर्मल Scales वो Scales होते हैं जो उनकी बॉडी की स्किन के ऊपर मौजूद होते हैं। डर्मस से निकला है डर्मल Scales कहते हैं। छोटे छोटे Scales, चाने, छिलके जो इनकी बॉडी के ऊपर मौजूद होते हैं। अगर आप मछली की सरफेस के ऊपर देखें तो इनके ऊपर सरफेस के ऊपर Scales लगे होते हैं, जिनको हम अभी हम थोड़ी देर के बाद जो है वो डिस्कस करते हैं।
रेस्पिरेशन करने के लिए इनके बॉडी में माउथ के बिल्कुल पीछे गिल्स होते हैं, लंग्स ख़त्म हो चुके हैं, लिहाजा गिल्स आ गए हैं जो पानी के अंदर से ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करते हैं और रेस्पिरेशन के लिए इस्तेमाल करते हैं। ओपरकुलम, पहले जो मछलियां हैं कॉन्ड्रिक्थीज उनमें ओपरकुलम नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखें मछली का जो सर है उसकी बैक साइड पे यहाँ पर आपको एक कवर मिलेगा जिसे ओपरकुलम कहते हैं, ढकना सा मिलेगा, जिसके अगर आप खोलेंगे तो उसके अंदर आपको बाकायदा गिल्स रेड कलर के नज़र आते हैं। इसके अलावा इन मछलियों में स्विम ब्लैडर होता है, उसके ऊपर हम एक अलग लेक्चर बनाएंगे। नेक्स्ट कमिंग लेक्चर जो है वो स्विम ब्लैडर पर होगा, जिसमें हम देखेंगे कि ये स्विम ब्लैडर क्या होता है। ये मछलियों को बायोन्सी बरकरार रखने के लिए, पानी में सिंक या फ्लोट करने के लिए हेल्प करता है। इसके अलावा इनका जो दिल है वो दो खानों वाला होता है, इसके ऊपर भी हम अलग से लेक्चर बनाएंगे। इनका जो ब्रेन है वो एंटीरियर सिरे पर होता है और उसमें से टेन क्रेनियल नर्व्स निकलती हैं, जो कि इसकी ख़ास बात है। इसके अलावा इनके अंदर मेल और फीमेल जो हैं सेक्सेस जो हैं वो सेपरेट होती हैं। तो ये मैंने कुछ जनरल करेक्टर्स जो हैं इनके डिस्कस कर लिए हैं। अब हम इनके बॉडी के एक्सटर्नल करेक्टर्स की तरफ आते हैं। तो बॉडी में मछलियों की जो ख़ास बात है इन मछलियों की Osteicthyes की, वो ये है कि इनके इनके जिस्म के ऊपर दो चीज़ों का होना ज़रूरी है। Number one scales, number two fins. तो स्केल जो है वो भी हम डिस्कस करते हैं और जो Fins है उनको भी डिस्कस करते हैं। तो ये मेरे पास एक फ़िश है, तो आपको पता है कि जो मुंह वाला सिरा होता है उसे हम एंटीरियर सिरा कहते हैं, जो टेल वाला सिरा होता है उसे पोस्टीरियर सिरा कहते हैं। इस तरीके से ये वाला हिस्सा जो है ये डॉर्सल होगा और ये वाला हिस्सा जो है ये वेंट्रल होगा। तो अगर हमारे पास एक मछली हो तो मछली के पूरी जिस्म के ऊपर आपको मुख्तलिफ जगहों पर Fins नज़र आएंगे। ये Fins जो हैं ये बॉडी के अपेंडेजेस होते हैं और आपको पता है अपेंडेजेस वो बॉडी ऑर्गन होते हैं जो बॉडी से बाहर की तरफ निकले होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मेरी बॉडी है, तो मेरी बॉडी जो है बेसिकली यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ पर ख़त्म हो रही है, इसे हम ट्रंक कहते हैं। अब ये जो बाजू है ये मेरी बॉडी से बाहर की तरफ निकला हुआ, ये मेरा अपेंडेज है। इसी तरीके से ये मेरा बाजू बाहर की तरफ निकला हुआ, ये अपेंडेज है। इस तरह मेरी टांगें जो हैं वो भी अपेंडेज है। हेड जो है वो तो आपको पता है नर्वस सिस्टम की कोऑर्डिनेशन के लिए है। इसी तरीके से इनकी बॉडी का ये जो मेन ट्रंक है उसके अंदर से जो चीज़ बाहर की तरफ एक्सटेंड हुई हुई है, निकली हुई है, उसे हम Fins बोलते हैं। अब यहाँ पर अगर देखें तो ये डोर्सल फिन है। डोर्सल फिन जो है ये दो तरह के होते हैं, स्पाइनी यानी वो कांटेदार होते हैं, ये डोर्सल सरफेस की तरफ होते हैं, या सेल्फ रेड या इस तरीके के होते हैं, क्योंकि ये बॉडी की डोर्सल साइड यानी डोर्सल साइड कौन सी होती है, कमर वाली साइड, जो कमर वाली साइड होगी उसकी तरफ जो Fins होंगे उन्हें हम Dorsal fins कहेंगे। इसी तरीके से वेंट्रल fins होते हैं। वेंट्रल फिन जो है उनको भी हमें आगे कैटेगराइज किया हुआ है। जो सबसे नीचे फिन होता है इसे हम Pelvic fins कहते हैं। ये दो होते हैं, कुछ Fins जो हैं वो पेड होते हैं, कुछ अनपेड होते हैं। तो ये जो स्पाइनी फिन हमने बात की है ये अनपेड है, जो सेल्फ रेड डोर्सल फिन है ये भी अनपेड है। इसके अलावा यहाँ पर जो फिन हैं ये पेड हैं, ये Pelvic fins कहलाते हैं। ये बॉडी के एंटीरियर सिरे के बिल्कुल थोड़ा सा पीछे नीचे की तरफ लगे होते हैं, ये दो ऐसे Fins होते हैं।
इसके अलावा यहाँ पर एक दो Fins होते हैं बॉडी की, एक इस साइड पे है, एक दूसरी साइड पे है, इन्हें Pectoral fins कहते हैं, ये भी पेड होते हैं, दो होते हैं। इस तरह एनल Fins हैं, ये एनस के मुकाम पे ऊपर जहाँ पर वेंट होता है वहाँ पर ये मौजूद होते हैं, ये भी पेड होते हैं। इसी तरीके से जो बैक साइड पर फिन है ये Caudal fins कहलाता है। Caudal fins जो है ये टेल की तरफ होता है और ये सिंगल होता है, यानी अनपेड होगा। तो इस तरीके से बॉडी के अंदर मुख्तलिफ Fins जो हैं वो मौजूद होते हैं। अब हर फिन जो है उनका अपना एक रोल है, अपना एक फंक्शन है। ये जो Fins हैं Pectoral fins और Pelvic fins, ये बॉडी की स्टेयरिंग का काम करती है। ज़रा गाड़ी का स्टेयरिंग होता है, गाड़ी को दाएं तरफ मोड़ना है, बाएं तरफ मोड़ना है, तो ये जो Fins हैं ये इसको दाएं बाएं मोड़ने के लिए काम आते हैं, स्टेयरिंग का काम करते हैं। ये जो Fins हैं ऊपर वाले स्पाइनी, डॉर्सल और वेंट्रल फिन जो होते हैं ये बॉडी को बैलेंस रखते हैं। आपको पता है मछली जो है वो पानी में ऐसे रहती है और वो कभी उल्टी नहीं होती। उल्टी तब होगी जब वो मर जाएगी। अगर एक बॉडी का पेट ऊपर है, कमर नीचे है, तो इसका मतलब वो डेड है, और उसकी जो वेंट्रल सरफेस है ऊपर, इसका मतलब उसका बैलेंस ख़राब हो गया। तो ये जो बैलेंस है उसको बरकरार रखने के लिए जो है ये इस्तेमाल होते हैं। Caudal fins जो होते हैं, ये टेल जो होती है ये पानी के अंदर मूवमेंट के काम आती है। ये अपनी मछली जो है ये पानी में अपने फिन को ऐसे ऐसे ज़ोर से पिछले फिन को मूव करती है और उसके नतीजे में इसको एक थ्रस्ट मिलता है जिससे ये आगे की तरफ जो है वो चलती है। जो शार्क मछलियाँ हैं उनमें ये जो Caudal fins की ऊपर वाली लोब होती है वो ज़्यादा बड़ी होती है और नीचे वाली छोटी होती है, उससे भी उनको बॉडी के अंदर, पानी के अंदर जो है वो मूवमेंट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। तो इस तरीके से बॉडी के बाहर की तरफ निकले हुए हमने कुछ Fins जो हैं उनका स्टडी किया। बाकी इनके अंदर बोन्स होती हैं, बोन्स की रेज होती हैं जो फैली होती हैं, उनके दरमियान स्किन्स होती है जो उनको एक वेब्ड शेप स्ट्रक्चर जो है वो प्रोवाइड करती हैं। कॉन्ड्रिक्थीज जो मछलियाँ हैं उनकी बॉडी के ऊपर आमतौर पर स्केल नहीं होते, होते हैं लेकिन उन्हें हम डिफरेंट स्केल कहते हैं। लेकिन ओवरऑल जो है वो हमने बॉडी के ऊपर जो सरफेस के ऊपर बारीक बारीक चाने लगे होते हैं, छिलके लगे होते हैं, Scales लगे होते हैं, उन्हें हम बॉडी की स्केल कहते हैं। इन्हें आमतौर पर बॉडी के स्केल्टन के तौर पर जाना जाता है, एक्सटर्नल स्केल्टन होता है। इन्हें वेट रखा जाता है जो कि म्यूकस ग्लैंड म्यूकस पैदा करके उसको गीला रखते हैं, सो that पानी के अंदर फ्रिक्शन जो है उसको रिड्यूस किया जा सके, क्योंकि उन्होंने पानी में जो है वो तैरना होता है, उनको बहुत सारी फ्रिक्शन का सामना करना पड़ता है। उसकी बेस्ट एग्जांपल यह है कि आप किसी पानी वाली जगह पर चलें पानी के अंदर, आपको पानी में चलने में बहुत दिक्कत आएगी क्योंकि आपको पानी रेजिस्ट करता है। इसी तरह मछलियों को भी रेजिस्ट करता है। तो फ्रिक्शन को कम करने के लिए फिर ये स्केल जो हैं इनको म्यूकस के ज़रिए वेट करके मछली को पकड़ें, आपको वो स्लाइमी लगेगी। क्यों लगेगी? क्योंकि वो मुलायम रखने के लिए, स्मूथ रखने के लिए ये होता है। अब अगर हम स्केल की बात करें तो स्केल जो हैं ये चार इकसाम के होते हैं टोटल। उनमें से तीन इकसाम जो हैं वो Bony Fishes में पाए जाते हैं और एक किस्म जो है स्केल की वो कार्टिलेजिनस फिशेज यानी कॉन्ट्रिक्थीज में पाई जाती है।
तो सबसे पहले जो स्केल होते हैं उन्हें हम कहते हैं टीनॉइड स्केल। ये टीलियोस्ट मछलियाँ जो Bony Fishes होते हैं उनके अंदर पाए जाते हैं। टीनॉइड कहते हैं वैसे कंघी को, जिस तरह कंघी के दाने होते हैं बिल्कुल इस तरह ये स्केल होगा लंबा सा, और इसके अगले और सिर पिछले सिरे पर आपको छोटे छोटे दंदाने से नज़र आएंगे, और जब ये आपस में मिलते हैं तो ये स्किन के ऊपर ऐसे फैल जाते हैं, इन्हें हम टीनॉइड स्केल कहते हैं। दूसरे नंबर पर जो आते हैं Cycloid स्केल, ये भी टीलियोस्ट Bony Fishes के अंदर मौजूद होते हैं। डिपेंड करता है कौन सी स्पीशीज़ है। ये आमतौर पर सिप्पी की शेप की यानी गोल प्लेट लाइक होते हैं और इनके अंदर बारीक बारीक आपको ऐसे दायरे से नज़र आएंगे। ये भी बॉडी की सरफेस के ऊपर जब अटैच होते हैं तो इनकी जो पैटर्न है वो बड़ा खूबसूरत पैटर्न जो है इस तरीके से आपको यहाँ पे भी नज़र आ रहा होगा, बन जाता है। तीसरे नंबर पर जो Scales हैं उन्हें Ganoid scales कहते हैं। ये थोड़े से रेक्टेंगुलर शेप के होते हैं, इन्हें हम Ganoid स्केल कहते हैं। ये भी टीलियोस यानी Bony Fishes के अंदर जो हैं वो मौजूद होते हैं। उनका पैटर्न भी मैंने आपके सामने बना दिया। चौथे नंबर पर जो स्केल हैं ये Bony Fishes में नहीं पाए जाते, ये कॉन्ट्रिक्थीज यानी कार्टिलेजिनस फिश जैसे शार्क मछली है उसकी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं। इन्हें हम Placoid स्केल कहते हैं। Placoid स्केल का जो अगला हिस्सा है ये बॉडी की स्किन के अंदर एम्बेडेड होता है और पिछला जो लंबूतरा हिस्सा होता है वो बॉडी से बाहर की तरफ निकला होता है। ये भी पानी के अंदर स्टेबिलिटी को बरकरार रखने के लिए और स्विमिंग को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। तो अगर आप मछली की स्किन लेकर उसके ऊपर अपना हाथ रब करें तो एक तरफ से वो मुलायम होगा, लेकिन दूसरी तरफ से रब करेंगे तो वो खुरदरा होगा, जैसे सैंड पेपर होता है। तो उसकी वजह ये जो Placoid स्केल हैं जो कि शार्क की मछली के ऊपर मौजूद होते हैं। तो इस तरीके से आज हमने कुछ जनरल करेक्टर्स, इसके अलावा Fins और हमने कुछ Scales का जो है वो डिस्कस किया है। स्केल जो है वो आमतौर पर कैल्शियम कार्बोनेट और डिफरेंट मिनरल मिनरल्स जो हैं उनको डिपॉजिट करके जो हैं वो बनाए जाते हैं और डर्मल जो स्किन होती है वहाँ से ये ओरिजिनेट होते हैं। बाकी इनकी कंपोजिशन जो है वो फिर हम किसी डिटेल्ड लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो I hope कि ये लेक्चर आपको क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए इतना ही है। नेक्स्ट लेक्चर के साथ दोबारा हाजिर होंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।